Hello class third, subject आपका mathematics. So open your books and copies. Lesson number eight हमारा कंप्लीट हम कर चुके हैं मेजरमेंट ऑफ लेंथ। आज हम न्यू चैप्टर अपना स्टार्ट करेंगे। Lesson-8 आपका है measurement of weight, page number आपका 104। Measurement of length lesson number आपका 9। मेजरमेंट ऑफ weight क्या होता है कि अभी तक हमने लेंथ यानी कि लंबाई को हमने नापने के लिए हमने जो मेजरिंग यूनिट यूज़ करी थी वो हमने मीटर एंड सेंटीमीटर में किया था। तो मीटर हमारी जो लॉन्ग लेंथ होती है, बड़ी लंबाई, जो ज़्यादा लंबाई की ऑब्जेक्ट्स होते हैं उनको नापने के लिए किया जाता है मेजरिंग यूनिट मीटर्स का, और सेंटीमीटर का यूज़ किया जाता है जो आपकी जो ऑब्जेक्ट्स होते हैं उनकी लेंथ क्या होती है जिनकी कम होती है। तो इसमें हमने कन्वर्जन अपने किए थे, एडिशन सब्ट्रैक्शन, सेम आपका मेजरमेंट ऑफ weight में भी आपने करना है। तो वेट आपका क्या है, किसी भार यानी किसी भारी वस्तुओं को नापने के लिए हम किस मेजरिंग यूनिट का इस्तेमाल, स्टैंडर्ड यूनिट का इस्तेमाल हम करते हैं। यहाँ देखिए, weight is measured in terms of kilogram and gram. तो वेट को हम मेजर करते हैं, जो भार होता है उसको हम नापते हैं केजी एंड ग्राम में, यानी कि किलोग्राम एंड ग्राम में। तो आप देखते हैं कि आप कोई भी दाल खरीदते हैं, कोई सब्जी खरीदते हैं तो उसका भार होता है, तो आपने देखा होगा कि केजी आप और ग्राम में आप क्या करते हैं, खरीदते हैं। Kilogram is the standard unit for the measuring weight, ठीक है। और किलोग्राम क्या है, स्टैंडर्ड यूनिट है आपकी अब भार को नापने के लिए। We use symbol KG for kilogram, और किलोग्राम को हम केजी से डिनोट करते हैं और ग्राम को हम जी से। तो वन के जी में कितना होता है आपका, hundred thousand gram. So kilogram is the larger unit, यानी कि किलोग्राम क्या है आपका वेट का लार्जर यूनिट है आपका मेजरमेंट करने का, और ग्राम क्या है आपका smaller unit of measuring weight. अब ग्राम क्या है आपका, जो आपका जिनका भार क्या होता है कम होता है, उन वस्तुओं को नापने के लिए किया जाता है। किलोग्राम का स्टैंडर्ड यूनिट यूज़ करते हैं हम, और जो आपका ग्राम यूज़ करते हैं सॉरी, और किलोग्राम जो आपका क्या होता है हैवी वेट होता है, जिनका भार क्या होता है ज़्यादा होता है। तो ग्राम में आपको कुछ एग्जाम्पल देते हैं, स्पाइसेस जो आपके कुछ मसाले होते हैं वो आपके हल्के होते हैं, उनको आप ग्राम में भी ले, ग्राम में आप उनको वेट कर सकते हैं। किलोग्राम के लिए आपका जैसे ग्रेन्स हो गए और जो आपके चावल हो गया आपका, ठीक है, जो भारी मोटी मोटी दालें वगैरह हो गई आपकी, अनाज आपका हो गया। यहाँ पे कुछ वेट दिए गए हैं आपको, देखिए यहाँ पे फिफ्टी के जी है, ट्वेंटी के जी है, एंड आपका ट्वेंटी के जी, टेन के जी एंड टू के जीज। अब यहाँ पे हम कुछ कन्वर्जन हम करेंगे, किलोग्राम इंटू ग्राम में हम कन्वर्जन आज करेंगे हम।
एंड आपका किलोग्राम्स एंड ग्राम को हम ग्राम में चेंज करेंगे। ग्राम्स को किलोग्राम्स एंड ग्राम्स में हम क्या करेंगे? चेंज करेंगे। सो कॉपी में आपने करना है open your copies lesson number है आपका एट मेज़रमेंट ऑफ़ weight यानी कि जो हमारा भार है उसे किस तरीके से हम नापेंगे। Page number 103, 104 and 105 में आपके कुछ क्वेश्चंस हैं। यहाँ पे देखिए 105 में सारे रिलेटेड क्वेश्चन हैं तो हम टॉपिक वाइज कर लेंगे इन्हें। तो आपने इनको सभी क्वेश्चंस को आप क्या करेंगे? प्रैक्टिस करेंगे। तो आप इसको पहले अच्छे से ध्यान रख लीजिए, इसे लर्न कर लीजिए कि वन के जी में यानी कि एक किलोग्राम में आपके कितने ग्राम होते हैं? थाउजेंड ग्राम में। अगर ग्राम को हमको चेंज करना होता है के जी में तो कितना होता है आपका? सीधा वन अपॉन आपका थाउजेंड के जी जैसे कि हमने मीटर और सेंटीमीटर भी हमने इस तरीके से किया था कि वन मीटर में आपके हंड्रेड सेंटीमीटर होते हैं एंड वन सेंटीमीटर में वन अपॉन हंड्रेड मीटर्स। तो पहला जो कन्वर्जन है आपका देखिए यहाँ पे, किलोग्राम को हमें ग्राम में चेंज करना है। तो आंसर क्वेश्चन क्या है आपका? टू के जी को हमने ग्राम में चेंज करना है। तो सबसे पहले हम क्या कर लेंगे, वन के जी में देख लेंगे कि कितने ग्राम्स होते हैं, क्योंकि हमें ग्राम में चेंज करना है, थाउजेंड ग्राम। तो टू के जी में कितने हो जाएँगे, सीधा आप मल्टीप्लाई कर लेंगे टू इंटू थाउजेंड, तो आंसर कितना आ गया, टू थाउजेंड ग्राम। तो यानी कि टू के जी में कितने ग्राम्स हुए, टू थाउजेंड ग्राम। दूसरा है किलोग्राम्स एंड ग्राम्स में आपको चेंज करना है, इसको कन्वर्ट करना है ग्राम्स में। फोर के G nine nine hundred and nine five two gram को आपको चेंज करना है ग्राम में। तो ये आपका ग्राम में ऑलरेडी मिला है और ये आपका फोर के जी है, तो इसे ही हमको सिर्फ चेंज करना पड़ेगा ग्राम में। तो वन के जी कितना हुआ आपका, थाउजेंड ग्राम। तो फोर के जी में कितने ग्राम हो जाएंगे आपके, thousand into four, four thousand gram. तो ये आपका ऑलरेडी ग्राम में है, इसको भी हम फोर के जी को हम ग्राम में लेकर आ चुके हैं। इन दोनों को हम क्या करेंगे अब ऐड कर देंगे। तो four thousand plus nine hundred and fifty two gram कितना हुआ आपका, four thousand nine hundred and fifty two gram. Next conversion है आपका ग्राम्स इंटू किलोग्राम्स। अब ग्राम को आपने किलोग्राम में चेंज करना है। नाइन थाउजेंड ग्राम को हमने केजी में कन्वर्ट करना है, तो हम देख लेंगे वन ग्राम में कितने केजीज होते हैं, वन अपॉन थाउजेंड के जी। तो नाइन थाउजेंड ग्राम में कितने हो जाएंगे, nine thousand upon thousand, three one thousand nine जा नाइन थाउजेंड, तो थ्री ज़ीरो ज़ीरो आप इस तरीके से कैंसिल कर सकते हैं, एंड वन नाइन जा आपका नाइन। तो आंसर कितना आ गया आपका, नाइन के जी।
नेक्स्ट है आपका four conversion grams into kilograms and grams. Gram को आपको किलोग्राम एंड ग्राम में आपको चेंज करना है। तो क्वेश्चन क्या है आपका? Three thousand four hundred and fifty six gram, इसे के जी और ग्राम में आपको लाना है। तो वन ग्राम में कितने के जी होते हैं? One upon thousand. Then three hundred and four fifty six को हमने करना है के जी में, तो थाउजेंड से हम इसको डिवाइड करेंगे। तो हम यहाँ पे डिवाइड देख लीजिए, थाउजेंड थ्री ज़ा कितना हुआ आपका? थ्री थाउजेंड, ठीक है। माइनस हम करेंगे, फोर से ज़ीरो आपका फोर आ जाएगा, फाइव से ज़ीरो आप माइनस करेंगे तो फाइव, और यहाँ पे आपका क्या आ जाएगा? सिक्स। तो आपने सिर्फ इसको आगे सॉल्व, क्योंकि हमें डेसिमल में नहीं लाना है इसको, तो आपका यहाँ पे जो आ गया आपका थ्री, ये आपका क्या हो गया? के जी, ठीक है। और जो आपका रिमाइंडर जो बचा है वो आपका क्या हो गया? ग्राम। फोर फाइव सिक्स, यहाँ पे सॉरी यहाँ पे सिक्स लिख लीजिए, यहाँ पे फोर फाइव सिक्स आपका ग्राम। तो आंसर कितना आ गया आपका? थ्री के जी फोर फाइव सिक्स आपका ग्राम। जो ये आपका क्या है, ये आपका क्वोशंट आपका क्या आ गया, ये आपका के जी में हो गया, और जो आपका रिमाइंडर बचा है वो आपका क्या हो गया ग्राम में। तो ये फोर कन्वर्जन है आपके, इन्हें आप अच्छे से कर लीजिए, सिर्फ आपको ये ध्यान अच्छे से इसको याद रख लीजिए। नेक्स्ट आपके यहाँ पे देखिए क्वेश्चंस हैं आपके, पेज नंबर 105 में क्वेश्चंस हैं और आपके जो एग्जाम्पल्स हैं वो भी आप करेंगे, तो इन्हें आप प्रैक्टिस करते रहिए। So thank you class.